Hello everyone, welcome to StudyIQ. In StudyIQ के इस वीडियो में हम करेंगे बाईलिंगुअल फॉर्मेट में 300 बेस्ट क्वेश्चन दिसंबर के सेकंड वीक के। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इंपॉर्टेंट डेज कौन से रहे। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे 9 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे, इसका थीम क्या था? Recover with integrity. Recover with integrity. SAARC charter day 8 December को सेलिब्रेट किया गया। सार्क बना था 8 दिसंबर को और सार्क का हेडक्वार्टर नेपाल की कैपिटल काठमांडू में है। International day of epidemic preparedness ये पहली बार मनाया जा रहा है 2020 में और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। International day of epidemic preparedness 27 December को मनाया गया। ह्यूमन राइट्स डे 10 दिसंबर को मनाया गया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन राइट्स डे, और इसका थीम था recover better, stand up for human rights. UNICEF day 11 December को मनाया गया, UNICEF day. International mountain day ये भी 11 दिसंबर को था और इसका थीम था mountain biodiversity. International universal health coverage day ये 12 दिसंबर को मनाया गया, इसका थीम था health for all protect everyone. Health for all protect everyone. अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लोग जिनकी डेथ हो गई। फेमस हिंदी राइटर मधुकर गंगाधर की डेथ हो गई। मधुकर गंगाधर। इटली के महान खिलाड़ी और 1982 world cup star Paolo Rossi की डेथ हो गई। 1982 में इटली ने वर्ल्ड कप जीता था, उसमें पाओलो रोसी सुपरस्टार थे। चक ईगर ये पहले पायलट थे जिन्होंने अपना जो एयरक्राफ्ट है वो साउंड की स्पीड से भी ज़्यादा फ्लाई किया। ठीक है, एयरक्राफ्ट साउंड की स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ी से उड़ाया चक ईगर, तो इनकी डेथ भी हो गई। अमेरिका के म्यूजिशियन चार्ले प्राइड की डेथ हो गई, चार्ले प्राइड। ई स्वातिनी के प्रधानमंत्री एम्ब्रोज डलामिनी की डेथ हो गई। ई स्वातिनी कंट्री जो है इसका पहले नाम था स्वाजीलैंड, स्वाजीलैंड। मशहूर पॉलिटिशियन और 5 बार member of parliament Radhika Ranjan Pramanik West Bengal से थे, इनकी डेथ हो गई। और मशहूर पहलवान श्रीपति खांचनाले, जिन्हें हिंद केसरी का खिताब भी मिला हुआ था, उनकी डेथ भी हो गई। अब हम स्टार्ट करते हैं बहुविकल्पीय यानी कि एमसीक्यू फॉर्मेट, जहां पे 4 ऑप्शन दिए जाते हैं, उन क्वेश्चंस को जल्दी से रिवीजन करते हैं। कौन सा डांस स्पोर्ट है जो पेरिस 2024 के जो ओलंपिक खेल होंगे उनमें इंक्लूड किया गया है, शामिल किया गया है? पहली बार डेब्यू होगा। डेब्यू का मतलब है पहली बार। सो ये है ब्रेक डांसिंग, ये है ब्रेक डांसिंग। 2024 में पेरिस में होंगे ओलंपिक, समर ओलंपिक, और 2028 में होंगे लॉस एंजलिस में, लॉस एंजलिस। और एक बात और याद रखिए, 2022 में विंटर ओलंपिक होंगे बीजिंग में, 2026 में होंगे मिलान और कॉर्टिना, जो इटली के दो शहर हैं उनमें।
Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah ये दोबारा चुन लिए गए हैं प्रधानमंत्री कौन से देश के? कौन से देश के प्रधानमंत्री फिर से नियुक्त किए गए हैं, चुन लिए गए हैं? शेख सबा। तो ये हैं कुवैत के। कुवैत के प्रधानमंत्री बने हैं शेख सबा। इनमें से कौन सा भारत का संगठन है या ऑर्गेनाइजेशन है जिसे इंटरनेशनल किंग भूमिबोल, ठीक है ना, अंतर्राष्ट्रीय राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार दिया गया है, यानी कि वर्ल्ड सॉइल डे अवार्ड मिला है। ये मिला है Indian Council of Agriculture Research को। Indian Council of Agriculture Research मतलब भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, ऑप्शन ए। और ये भूमिबोल जो राजा थे ये थाईलैंड के राजा थे। अभी राजा कौन है थाईलैंड का? महा वजीरा महावजीरा लोंगकॉन। महावजीरा लोंगकॉन थाईलैंड के राजा हैं अभी, ये भी ध्यान रखिए। और ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? ये एफएओ के द्वारा दिया जाता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा दिया जाता है। वर्ल्ड सॉइल डे के उपलक्ष्य में ये दिया गया। वेरी इंपॉर्टेंट। अमेरिका के जो राष्ट्रपति बने हैं नए जो बाइडेन, इन्होंने सर्जन जनरल की उपाधि किसे दी है? सर्जन जनरल चुने गए हैं डॉक्टर विवेक मूर्ति, पहले भी चुने जा चुके हैं ये, बराक ओबामा जब राष्ट्रपति थे तब। तो डॉक्टर विवेक मूर्ति दूसरी बार बने हैं अमेरिका के सर्जन जनरल। और अमेरिका में जो हमारे एम्बेसडर हैं, राजदूत हैं, उनका नाम है तरनजीत सिंह संधू। तरनजीत सिंह संधू। अनीता आनंद के द्वारा लिखी गई कौन सी पुस्तक है, कौन सी किताब है जिसे पेन हैसल टिल्टमैन प्राइज मिला है? ये हिस्ट्री के लिए मिला है, इतिहास के लिए मिला है। तो इस किताब का नाम है द पेशेंट असैसिन। और ये किताब जो लिखी गई है ये 1919 में जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके ऊपर ये लिखी गई है। अभी अभी नेपाल और चाइना ने जो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है, हाइट है, वो दोबारा मेजर करी, तो उसमें कितना फर्क आया है? पहले माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8848 मीटर थी, छियासी सेंटीमीटर बढ़ गई है, तो आंसर है 0.86 मीटर, यानी छियासी सेंटीमीटर माउंट एवरेस्ट की हाइट जो है वो बढ़ गई है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर मठ बोलते हैं, सागर मठ। कई बार आप सागर माथा लिखा हुआ भी देखेंगे, बात एक ही है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी यानी राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान, ये पुणे में आ, अभी इसका नया कैंपस बना है, जो नया परिसर, उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम निसर्ग ग्राम रखा गया है, निसर्ग ग्राम। और आपको बता दूं, भारत में आयुर्वेद के दो नए कॉलेज बने हैं, एक बना है जयपुर में और एक बना है जामनगर में। तो ये दोनों जगह याद रखिए, जयपुर और जामनगर में आयुर्वेद के नए कॉलेज बने हैं।
कन्हार गांव सेंचुरी ये पचासवीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी है कौन से स्टेट की? कन्हार गांव अभ्यारण्य ये महाराष्ट्र का पचासवां वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना है, तो आंसर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में चंदोली नेशनल पार्क मिलेगा आपको, चंदोली तड़ोबा भी यहाँ पे है। यहाँ पे घोड़ाजारी एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी थी दो साल पहले, घोड़ाजारी। यहाँ पे बोर नेशनल पार्क है, मतलब बोर जो है वो यहाँ पे एक टाइगर रिजर्व है, Bor tiger reserve. Melghat tiger reserve है, सह्याद्री टाइगर रिजर्व है, नावेगांव नेशनल पार्क है यहाँ पे, और नावेगांव नागजीरा टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, राइट। फिर यहाँ पे तड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व है, तड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व और तड़ोबा नेशनल पार्क। तो महाराष्ट्र काफ़ी एक्टिव है वाइल्ड लाइफ के with respect. Sanjay Gandhi national park भी यहाँ पे है। कौन सा देश है, कौन सा कंट्री है जहां पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी विश्व आर्थिक मंच की बैठक होगी 2021 में? तो ये होगी सिंगापुर में। सिंगापुर में होगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सिंगापुर के साथ भारत दो युद्ध अभ्यास करता है, एक तो सिम्बेक्स और दूसरा बोल्ड कुरुक्षेत्र। बोल्ड कुरुक्षेत्र, और एक और हम करते हैं SITMEX, S I T M E X, SITMEX, इसमें सिंगापुर भी होता है और थाईलैंड भी साथ होता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जनेवा में है। जनेवा, और जनेवा है स्विट्जरलैंड में। अगर पूछ ले जनेवा में कहाँ है, तो जनेवा में एक जगह है Cologny, C O L O G N Y, Cologny. World economic forum के चेयरमैन कौन है? Klaus Schwab. Klaus Schwab. कौन से राज्य की पुलिस है भारत में, कौन से स्टेट की पुलिस है जिसने एक सॉफ्टवेयर यूज करना स्टार्ट करा है, क्रॉलर? ये सॉफ्टवेयर उन्हें इंटरपोल ने दिया है। इंटरपोल बोलते हैं इंटरनेशनल पुलिस को। इनका हेडक्वार्टर कहाँ है? Lyon. Lyon, L Y O N, Lyon. Lyon है फ्रांस में एक शहर। तो क्रॉलर मिला है महाराष्ट्र की पुलिस को, और इसका इस्तेमाल वो क्यों कर रहे हैं? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ट्रेस यूनिट बनाई है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी यानी बच्चों का जो यौन फिल्में होती हैं उनको रोकने के लिए, चाइल्ड पोर्नोग्राफी को रोकने के लिए महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने, महाराष्ट्र की पुलिस ने ट्रेस यूनिट बनाई है। ट्रेस की फुल फॉर्म है tactical response against cyber child exploitation, यानी बच्चों के यौन शोषण, बच्चों के एक्सप्लॉइटेशन को रोकने के लिए। उसमें फिर ये क्रॉलर का इस्तेमाल करेंगे। किस बैंक ने आत्मनिर्भर वुमेन गोल्ड स्कीम यानी आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू करी? इसमें जो लोन है, गोल्ड लोन, उस पे 0.5% महिलाओं को कम देना पड़ेगा, यानी 0.5% कंसेशन है महिलाओं के लिए ब्याज के ऊपर। सो ये शुरू करी है बैंक ऑफ बड़ौदा। और बैंक ऑफ बड़ौदा जो है वो जो ईज इंडेक्स आया था, ईज वर्जन टू, ईज का जो वर्जन टू था उसमें टॉप करा है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। बैंक ऑफ बड़ौदा के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं संजीव चड्ढा। संजीव चड्ढा।
पहली भारत की महिला कौन है, वुमेन कौन है, जिन्होंने यूरोप के जो प्रोफेशनल लीग है, पेशेवर लीग है, उनमें गोल मारा? तो इनका नाम है बाला देवी, और बाला देवी स्कॉटलैंड के एक क्लब के लिए खेलती हैं जिसका नाम है रेंजर्स। तो इन्होंने गोल मारा है और ये पहली भारत की महिला हैं जिन्होंने एक प्रोफेशनल यूरोपियन फुटबॉल लीग के मैच में गोल किया है। भारत में सबसे ज़्यादा गूगल पे क्या सर्च किया गया 2020 में? गूगल पर सबसे ज़्यादा खोजा जाने वाला शब्द था आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग, सबसे ज़्यादा खोजा गया। और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा क्या खोजा गया? कोरोना वायरस। तो कोरोना वायरस पूरी दुनिया में यानी वर्ल्ड में खोजा गया, लेकिन इंडिया में खोजा गया आईपीएल। पश्चिम बंगाल की जो सरकार है, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट, उन्होंने पश्चिम बंगाल का पहला डीप सी पोर्ट बनाने का निर्णय लिया है। कहाँ पे बनेगा ये? यानी कि पश्चिम बंगाल का पहला गहरा समुद्री बंदरगाह, डीप सी पोर्ट, तो ये बनेगा ताजपुर में। और ताजपुर कहाँ है? ताजपुर है पूर्वी मिदनापुर में, पूर्वी मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में है वेस्ट बंगाल में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और वेस्ट बंगाल में दो पोर्ट और हैं, एक तो कोलकाता पोर्ट है जिसको श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट बोलते हैं, और कोलकाता बंदरगाह जो है इसके 150 इयर्स पूरे हो गए हैं। और दूसरा है हल्दिया पोर्ट, दूसरा है हल्दिया पोर्ट जो कि एक मेजर पोर्ट है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स यानी जलवायु परिवर्तन सूचकांक, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान रहा? इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड नंबर पे कोई भी नहीं आया। चौथा नंबर दिया गया स्वीडन को और इंडिया की रैंक थी इसमें नंबर 10। पिछले साल हम नाइन्थ पे थे, इस बार हम टेंथ पे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन किसी को नहीं दी गई, क्योंकि किसी भी कंट्री ने जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए, क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए उतना अच्छा काम नहीं किया कि वो टॉप थ्री में आए। फोर्थ पोजीशन थी स्वीडन की। कौन सा बैंक है जिसने ढाई मिलियन अमेरिकी डॉलर का लोन इंडिया को दिया है बायोफ्यूल डेवलपमेंट के लिए? यानी कि जो जैव ईंधन होता है, जैव ईंधन को बढ़ाने के लिए भारत में उस पर रिसर्च के लिए ढाई मिलियन डॉलर का लोन, तो ये दिया है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। तो आंसर है एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट हैं मसात सुगु आसाकावा, जापान के हैं, और वाइस प्रेसिडेंट हैं अशोक लवासा जो इंडिया के हैं। अभी अभी कौन सा लघु वित्त बैंक है यानी स्मॉल फाइनेंस बैंक जिन्होंने एक बैंकिंग चैनल बनाया है, नेबरहुड बैंकिंग चैनल, जिसका नाम है मनी मित्रा। मनी मित्र को स्टार्ट करा है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक। भारत की सरकार ने एक निर्णय लिया है कि वो फ्री वाईफाई देंगे पब्लिक प्लेसेस में, सर जो सार्वजनिक जगह है वहां पे वाईफाई फ्री दिया जाएगा। इस योजना का नाम क्या है? इसका नाम है पीएम वाणी। इसका नाम है पीएम वाणी।
यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने अप्रूव करा है कि पहली बार एक एपिडेमिक प्रिपेयर्डनेस के लिए, यानी महामारी की तैयारी के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा, international day of epidemic preparedness. ये कब मनाया जाएगा? ये 27 दिसंबर को मनाया जाएगा पहली बार 2020 में। H L two M tokamak नाम का एक रिएक्टर है, ये हाल ही में खबरों में था, काफ़ी न्यूज़ में था। ये कौन से कंट्री का है? इसको आर्टिफिशियल सन भी बोलते हैं, यानी कृत्रिम सूरज भी बोलते हैं। आर्टिफिशियल सन ये है चाइना का, और चाइना ने इसको सिचुआन प्रोविंस में लगाया है और ये फ्यूजन रिएक्शन पे काम करेगा, न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फ्यूजन मतलब नाभिकीय, ये दो होते हैं, एक नाभिकीय विलयन और एक होता है नाभिकीय विखंडन। तो ये नाभिकीय विलयन पे काम करेगा, न्यूक्लियर फ्यूजन, क्योंकि सूरज के ऊपर क्या होता है, नाभिकीय विलयन होता है, हाइड्रोजन मिलके हीलियम बनता है सूरज के ऊपर, तो उसी पे काम करेगा ये। इसको आर्टिफिशियल सन बोला जा रहा है। नितिन गडकरी ने बिहार में कोइलवार पुल का उद्घाटन करा। ये डेढ़ किलोमीटर लंबा पुल है, ठीक है। ये कौन सी नदी पे बना है ये पुल? तो ये कोइलवार पुल जो है ये भोजपुर में बना है। कोइलवार जगह भोजपुर में है। ये भोजपुर को पटना और भोजपुर को छपरा से जोड़ेगा ये पुल। तो ये सोन नदी पे बना है। सोन नदी जो है वो गंगा में जाके मिल जाती है, गंगा की ट्रिब्यूटरी है सोन नदी। इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन, अंतर्राष्ट्रीय गोल्फ फेडरेशन जो है उसके प्रेसिडेंट कौन बनी है? ये बहुत महान गोल्फ खिलाड़ी रही हैं, इनका नाम है Annika Sorenstam. Annika Sorenstam. National centre for Divyang empowerment यानी राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तिकरण केंद्र, ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? ये अभी अभी हकीमपेट नाम की जगह है हैदराबाद के पास, हकीमपेट, वहां पे किया गया है। तो आंसर है तेलंगाना। और ग्वालियर जो जगह है मध्य प्रदेश में, वहां पे एक चीज बनी है जिसको बोलते हैं centre for disability sports. Centre for disability sports जो है वो बना है ग्वालियर में। और तेलंगाना ने एक योजना भी स्टार्ट करी है अभी अभी जिसका नाम है रायतु वैदिका। रायतु वैदिका। अनिंद्य बनर्जी ये भारत के राजदूत बने कौन से देश में? तो ये देश है नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया को हम डीपीआरके भी बोलते हैं। डीपीआरके मतलब democratic, democratic people's republic of Korea, यानी डीपीआरके। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है प्योंगयांग और इसकी जो करेंसी है वो है वन। प्रेसिडेंट है किम जोंग उन। दुनिया की 100 सबसे पावरफुल वुमेन जो है, दुनिया की सबसे शक्तिशाली 100 महिलाएं, उनमें नंबर वन कौन है? तो दसवें साल लगातार नंबर वन है एंजेला मर्कल। ये जर्मनी की चांसलर हैं और इनकी पार्टी का नाम है CDU, Christian Democratic Union, CDU. India की बात करें तो निर्मला सीतारमन हमारी वित्त मंत्री, वो रही 41 नंबर पे, और रोशनी नदार मल्होत्रा वो है 55 नंबर पे। रोशनी नदार जो है वो एचसीएल कंपनी की मालकिन है, रोशनी नदार। दूसरे नंबर पे रही क्रिस्टीन लागार्डे जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक की चेयरमैन है।
नाना अकूफो अड्डो ये कौन से कंट्री के प्रेसिडेंट दोबारा बने हैं? तो ये बने हैं घाना के। घाना की राजधानी है आकरा। घाना की राजधानी है आकरा। भारत का जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है, export import bank of India, जिसे एग्जिम बैंक बोलते हैं, उन्होंने 448 मिलियन डॉलर का लोन कौन से कंट्री को दिया है? 448 मिलियन डॉलर ये मिला है उज्बेकिस्तान को। उज्बेकिस्तान की मुद्रा है सोम और राजधानी है Tashkent. C M S zero one ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट कौन से कंट्री का है? तो ये इंडिया का है। याद रखिए C M S zero one ये हमारा संचार उपग्रह है, यानी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, और ये लॉन्च किया गया P S L V C fifty से, और ये बावनवा मिशन था इसरो का। P S L V C fifty से लॉन्च किया गया। सतीश धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा, आंध्र प्रदेश के नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में आता है, वहां से। भारत का पहला, भारत का पहला कोल गैसिफिकेशन यानी कि कोयला गैसीकरण पर आधारित फर्टिलाइजर प्लांट, फर्टिलाइजर प्लांट मतलब उर्वरक संयंत्र, ये कहाँ पे बन रहा है? और इसमें पेट कोक भी मिक्स किया जाएगा, पेट कोक ब्लेंडिंग की जाएगी। तो ये बन रहा है तलचर में, और तलचर है ओडिशा में। और हमारे तेल और गैस के मंत्री कौन है? तेल और गैस के मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। और हमारे फर्टिलाइजर मंत्री कौन है? केमिकल और फर्टिलाइजर मंत्री हैं सदानंद गौड़ा। सदानंद गौड़ा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है बेंगलोर नॉर्थ। अभी अभी sports person of the year FICCI ने किसे डिक्लेयर करा है? भारत में federation of chambers of Indian commerce and industry यानी फिक्की के द्वारा साल का बेस्ट खिलाड़ी कौन रहे? तो ये रहे बजरंग पुनिया और एलावनिल वलारिवन। तो आंसर है बजरंग पुनिया और एलावनिल वलारिवन। एलावनिल वलारिवन जो हैं ये शूटर हैं, शूटिंग करती हैं, और बजरंग पुनिया पहलवान हैं यानी रेसलर हैं। और यहाँ पे ये भी याद रखिए कि साल का बेस्ट कोच कौन डिक्लेयर किया गया? तो एथलेटिक्स के कोच हैं जिनका नाम है राधा कृष्णन नायर। राधा कृष्णन नायर। इसके अलावा स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए बेस्ट कंपनी है अनिल कुंबले की कंपनी जिसका नाम है Tenvic sport, T E N V I C, Tenvic sport, Anil Kumble की कंपनी, इसको best sports promoting company declare किया गया। टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर किसे डिक्लेयर करा है? टाइम मैगजीन की पर्सन ऑफ द ईयर हैं दो लोग हैं, जो बाइडन और कमला हैरिस, यानी अमेरिका के नए राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति। कमला हैरिस के गांव का क्या नाम है? थुलासेंद्रापुरम, और ये तमिलनाडु के तिरुवरूर डिस्ट्रिक्ट में आता है। टाइम मैगजीन के ओनर है मार्क बेनियोफ। मार्क बेनियोफ जो हैं वो सेल्स फोर्स कंपनी के मालिक हैं, जिन्होंने अभी अभी एक कंपनी खरीदी है जिसका नाम है स्लैक। और टाइम मैगजीन ने जूम कंपनी के सीईओ एरिक युआन को business person of the year declare करा। एनबीए के सुपरस्टार लेब्रॉन जेम्स बास्केटबॉल खिलाड़ी, इन्हें एथलीट ऑफ द ईयर, और साउथ कोरिया के पॉप ग्रुप बीटीएस को entertainer of the year declare किया। और टाइम मैगजीन ने अभी अभी किड ऑफ द ईयर भी डिक्लेयर किया था भारत की गीतांजलि राव को।
रामानुजम प्राइज जीतने वाली पहली नॉन इंडियन कौन है? गैर भारतीय। हमेशा इंडियंस ने जीता है, लेकिन पहली बार एक नॉन इंडियन ने जीता है। इनका नाम है कैरोलिना आराउजो। और कैरोलिना आराउजो जो है ये ब्राजील की हैं, ठीक है, ब्राजील की हैं कैरोलिना आराउजो। इन्हें रामानुजम प्राइज मिला है। और रामानुजम प्राइज को शस्त्र रामानुजम प्राइज से कंफ्यूज मत करना, ठीक है। दो <laughs> अलग-अलग प्राइज होते हैं, एक होता है रामानुजम प्राइज और एक होता है शस्त्र रामानुजम। तो शस्त्र रामानुजम प्राइज किसे मिला है? ये मिला है शाई एवरा को, S H A I Shai, E V R A Evra. और शाई एवरा जो हैं वो इजराइल की हैं, तो शाई एवरा को मिला है, अ, शस्त्र रामानुजम प्राइज। दोनों मैथमेटिक्स के लिए मिलते हैं। धर्मा नाम की किताब किसने लिखी है? धर्मा, इससे पहले इन्होंने सोहेल देव नाम की किताब लिखी थी, तो इनका नाम है अमीश त्रिपाठी। इनका साथ दिया है भावना रॉय ने। E agricultural spot market platform अभी अभी लॉन्च करा है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। इसका नाम क्या रखा है? ई कृषि स्पॉट मार्केट प्लेटफॉर्म, इसका नाम रखा है beam, B E M, beam. Bharat ने रोड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर यानी कि सड़क बुनियादी ढांचा, इसमें आपसी सहयोग के लिए कौन से कंट्री के साथ समझौता कराए? टेक्निकल कॉपरेशन करेगा इंडिया, तकनीकी समझौ-, तकनीकी सहयोग करेगा, तो ये हमने करा है ऑस्ट्रिया के साथ। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है और वियना हेडक्वार्टर है यूएनओडीसी का, United Nations Office on Drugs and Crime, और ओपेक का। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन ने डिसाइड करा है कि जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप है वो किस स्टेट में आयोजित होगा, तो भारत में होगा उड़ीसा में 2023 पुरुषों का हॉकी वर्ल्ड कप दो जगह पे होगा, एक होगा राउरकेला में और एक होगा भुवनेश्वर में। राउरकेला में है बीजू पटनायक स्टेडियम और भुवनेश्वर में है कलिंग स्टेडियम, यहाँ पे होगा। और एक साल पहले 2022 में जो महिलाओं का वर्ल्ड कप होगा, वुमेन्स वर्ल्ड कप, वो कहाँ होगा? वो होगा स्पेन और नेदरलैंड में। स्पेन के शहर टरासा और नेदरलैंड के शहर एम्स्टलवीन में। अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स यानी शहरी शासन सूचकांक में नंबर वन कौन रहा? इसमें नंबर वन रहा ओडिशा। नंबर वन जो है वो इसमें ओडिशा रहा और सबसे खराब प्रदर्शन रहा नागालैंड का, नागालैंड आखिरी नंबर पे रहा। पांचवा इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट यानी जल प्रभाव शिखर सम्मेलन, ये किसके द्वारा आयोजित किया गया? ये national mission for clean Ganga के द्वारा आयोजित किया गया। और इसका इनॉग्रेशन किसने किया था? रतन लाल कटारिया। कौन है ये? ये जल शक्ति मंत्रालय में राजकीय मंत्री हैं और जल शक्ति मंत्रालय के जो कैबिनेट रैंक के मंत्री हैं वो हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जोधपुर। और इसका थीम क्या था जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का, इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट का? Arth Ganga, river conservation synchronise development.
गौरव आलूवालिया ये भारत के राजदूत बने हैं अगले कौन से देश के? तो ये बने हैं अल्जीरिया के। और पाकिस्तान में हमारे राजदूत कौन बने हैं नए? पाकिस्तान में टॉप डिप्लोमेट डिक्लेयर करा गया है सुरेश कुमार को, ये भी ध्यान रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, सुरेश कुमार। इससे पहले पाकिस्तान में हमारे राजदूत थे अजय बिसरिया, लेकिन अजय बिसरिया अब चले गए कनाडा, तो कनाडा के एम्बेसडर हैं अजय बिसरिया। डाबर च्यवनप्राश ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? डाबर च्यवनप्राश ने अक्षय कुमार को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, अक्षय कुमार। जगनन्ना जीवा क्रांति योजना ये कौन से राज्य ने शुरू करी है? जगनन्ना जीवा क्रांति योजना ये आंध्र प्रदेश ने शुरू करी है। इसमें 75,000 यानी पिचहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे अगर आप एससी हैं, एसटी हैं या माइनॉरिटी हैं, यानी अगर आप गैर हिंदू हैं, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के हैं तो पिचहत्तर हजार रुपए आपको मिलेंगे सरकार की तरफ से, जिससे आप भेड़ और बकरियां खरीद सकें, यानी गोट एंड शिप खरीद सकें। उमार क्रेमलेव ये इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के प्रेसिडेंट बने हैं, अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग संघ या मुक्केबाजी संघ। तो ये कौन से कंट्री के हैं? ये रशिया के हैं, तो आंसर है रशिया। कौन सी कंपनी है जिसका नाम बदलकर अब इंडस टावर रख दिया जाएगा? तो ये कंपनी है भारती इंफ्राटेल, भारती इंफ्राटेल। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, कौन सा संगठन है जिसने बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अवार्ड स्टार्ट करा है? ये क्रिएटिव इकोनॉमी यानी रचनात्मक अर्थव्यवस्था के लिए दिया जाएगा। तो ये करा है अभी अभी यूनेस्को ने नया प्राइज स्टार्ट। शेख मुजीबुर रहमान का ये सोवा साल है, सोवीं जयंती है उनकी। बांग्लादेश के पिता बोलते हैं इन्हें, बंगबंधु बोलते हैं प्यार से। अभी जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, वो इन्हीं की बेटी हैं। पार्टी का नाम है अवामी लीग, इन्होंने शुरू करी थी, बांग्लादेश को आज़ादी दिलवाई। तो याद रखिए यूनेस्को ने इनके नाम पर एक पुरस्कार शुरू करा है, creative economy for sustainable development. और यूनेस्को ने जो 2021 का साल है उसको creative economy for sustainable development यानी रचनात्मक अर्थव्यवस्था सतत विकास के लिए ये डिक्लेयर करा है, year of creative economy for sustainable development. UNESCO का हेडक्वार्टर पेरिस में। Project 17A Nilgiri class stealth frigate अभी अभी जो बनाई है गार्डन रीच शिप बिल्डर और इंजीनियर जीआरएसई ने, उसका नाम क्या है? उसका नाम है आईएनएस हिमगिरी। आईएनएस हिमगिरी। तो कई सारी बनेंगी, सबसे पहले नीलगिरी बनी थी, अब हिमगिरी आ गई है, फिर उदयगिरी, डूनागिरी, विंध्यागिरी, तारागिरी, महेंद्रगिरी। तो अभी जो लेटेस्ट आया है वो है आईएनएस हिमगिरी। कौन सा कंट्री है जिसने नया रॉकेट छोड़ा है अपना, जिसका नाम है Angara A five, Angara A five space rocket. ये रिप्लेस करेगा इनके पुराने रॉकेट को जिसका नाम था प्रोटॉन एम हैवी रॉकेट। तो ये रॉकेट लॉन्च करा है रशिया ने। रशिया ने एक सैटेलाइट भी छोड़ी है अभी अभी जिसका नाम है आर्कटिका एम।
ब्रिटेन की कंपनी एस्ट्राजेनेका ने अमेरिका की कंपनी अलेक्सियन को खरीद लिया है कितने में? अलेक्सियन फार्मा को। ये डील हुई है थर्टी नाइन बिलियन डॉलर, उनतालीस अरब dollar. H G C zero nine vaccine, ये पहली दवाई है कोरोना की जो एम आर एन ए पर आधारित है। ये कौन सी कंपनी ने बनाई है? ये बनाई है जनोवा नाम की कंपनी ने। जनोवा भारत की पहली दवाई है जो एम आर एन ए पर बेस्ड है। स्वाधीनता सड़क ये भारत और कौन से देश को जोड़ेगी और ये 26 मार्च 2021 को शुरू हो जाएगी। 26 मार्च 2021 को बांग्लादेश की आज़ादी के 50 साल हो जाएंगे, तो ये सड़क भारत और बांग्लादेश को जोड़ेगी। इसका नाम रखा गया है स्वाधीनता सड़क। और ये किसको किससे जोड़ेगी? ये बेसिकली भारत की जो तरफ है उसको बांग्लादेश के मेहरपुर डिस्ट्रिक्ट से जोड़ेगी। मेहरपुर डिस्ट्रिक्ट। भारत और बांग्लादेश के बीच में और भी रास्ते खुले हैं। एक फैनी ब्रिज बन रहा है जो सबरूम को जोड़ेगा रामनगर से बांग्लादेश के, और एक चिलाहाटी से हल्देरबारी, चिलाहाटी जो है उसको भारत के हल्देरबारी से जोड़ा जाएगा जो कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट में है। और एक सोनामुरा से दौड़कंडी भी स्टार्ट हुआ है, सोनामुरा त्रिपुरा में, दौड़कंडी बांग्लादेश में। महाशरद डिजिटल प्लेटफॉर्म कौन से राज्य ने लॉन्च करा है? महाशरद डिजिटल प्लेटफॉर्म दिव्यांग लोगों के लिए शुरू करा है महाराष्ट्र की सरकार ने। महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, जो गोवा के गवर्नर भी हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत का पहला automated bank note processing centre बनाया है। कहां पे? Automated bank note processing centre जो है, यानी स्वचालित बैंक नोट प्रसंस्करण केंद्र, ये जयपुर में बना है, राजस्थान की कैपिटल। और जयपुर में भारत का पहला ऑर्गन डोनर मेमोरियल भी बना है, अंगदान स्मारक। शक्ति बिल कौन सा भारत का राज्य लेकर आया है महिलाओं की सुरक्षा के लिए? शक्ति विधेयक पास हो गया है। जैसे दिशा बिल आया था, दिशा बिल लेकर आया था आंध्र प्रदेश, और शक्ति बिल लेकर आया है अभी अभी महाराष्ट्र। तो आंसर है महाराष्ट्र। हमारा जो मिनिस्ट्री है, हमारा यूनियन मिनिस्ट्री, केंद्रीय मंत्रालय, उन्होंने अभी अभी जो बुद्धिस्ट टूर ऑपरेटर हैं उनके लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया। तो किसने किया, कौन से मंत्रालय ने किया? तो ये किया मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने। इसमें जो बुद्ध धर्म का पर्यटन है, भारत में बहुत सारे स्थान हैं जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं, सारनाथ, कुशीनगर, बोध गया, तो उनको आपस में जोड़ा जाएगा, उनको एक तरह से बुद्धिस्ट टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा। मलाना क्रीम ये एक तरह का चरस या हैश है, ये कौन से राज्य में उगाया जाता है? तो ये हिमाचल में उगाया जाता है मलाना क्रीम, और जो वहाँ पे कुल्लू डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे मलाना घाटी है, वहाँ पे उगाया जाता है। द प्रेसिडेंशियल ईयर्स, ये किताब जो है ये हाल ही में खबरों में रही, ये किस भारतीय राष्ट्रपति का संस्मरण है, यानी कि कौन से भारत के राष्ट्रपति ने किताब लिखी थी? उनकी डेथ हुई है अभी अभी, उनका नाम है प्रणब मुखर्जी, तो ये मृत्यु उपरांत उनकी किताब रिलीज हुई है द प्रेसिडेंशियल ईयर्स। आईसीसी महिलाओं का जो वर्ल्ड कप होगा 2022 का, वो कहां पे होगा? तो ये होगा न्यूजीलैंड में। पहले 2021 में होने वाला था, अब 2022 में होगा, तो आंसर है न्यूजीलैंड।
कौन सा पेमेंट बैंक है जिसने एक डिजिटल पेमेंट सेवा शुरू करी है जिसका नाम है डाक पे? तो डाक पे को शुरू करा है India post payment bank. India post payment bank. Human development index यानी मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान क्या रहा? भारत का स्थान रहा 131, 131, नंबर वन इसमें रहा नॉर्वे। विजन 2035 एक श्वेत पत्र जारी करा गया है, विजन 2035 व्हाइट पेपर भारत में हेल्थ केयर के ऊपर। ये किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया नीति आयोग ने। नीति आयोग के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री मोदी, चेयरमैन है मोदी। वाइस चेयरमैन कौन है? वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार और सीईओ हैं अमिताभ कांत। सरकार ने कौन सा मिशन शुरू करा है जिसमें भारत के जो क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं उनकी मार्केटिंग की जाएगी, उनको प्रमोट किया जाएगा? इसका नाम रखा है brand India. Brand India. Class plus company के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? क्लास प्लस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सौरव गांगुली। अभी अभी दूसरा offshore patrol vessel Goa shipyard के द्वारा कमीशन करा गया है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है सुजीत, आईसीजीएस सुजीत। इससे पहले जो कमीशन किया गया था वो था आईसीजीएस सचेत और अब दूसरा है आईसीजीएस सुजीत। इसको बनाया गोवा शिपयार्ड ने। और ये पांच हैं सचेत, सुजीत, सजग, सार्थक और सक्षम। पांचों बन के तैयार हैं, लेकिन कमीशन सिर्फ दो हुए हैं ऊपर वाले, आईसीजीएस सचेत और सुजीत। स्पाइस मनी कंपनी का एम्बेसडर कौन बना है? तो ये हैं सोनू सूद। ये गार्गो इंटरनेशनल कंपनी के एम्बेसडर भी बने हैं और एसर कंपनी है ताइवान की इलेक्ट्रॉनिक कंपनी एसर, उसके ब्रांड एम्बेसडर भी बने हैं Sonu Sood. Land grabbing prohibition act यानी कि कोई जमीन ना दबोच ले उसके लिए भूमि कब्जा अधिनियम, निषेध अधिनियम कौन से राज्य लेकर आया है? इसमें काफी कठोर सजा है, अगर आप किसी दूसरे की जमीन दबोच लेते हो, ग्रैब कर लेते हो, अतिक्रमण कर लेते हो तो चौदह साल तक की सजा आपको जेल में हो सकती है। तो ये लेके आया है गुजरात, तो आंसर है गुजरात सरकार। सो ये था हमारा वीडियो 300 बेस्ट क्वेश्चन का दिसंबर का पार्ट टू। आई होप आपको अच्छा लगा होगा और हम इसको हिंदी में लेकर आए। मिलते हैं पार्ट थ्री में। Thank you for watching StudyIQ.